किसी भी पर्सन को पैसा उधार देने से पहले हम ये सोचते हैं कि उसकी क्रेडिट वर्दीनेस कैसी है, यानी कि वो हमारा पैसा रिटर्न करेगा या रिटर्न नहीं करेगा। ऐसा ही एक असेसमेंट होता है कंट्रीज के लिए जिसे कहते हैं sovereign rating. लेकिन ये sovereign rating होता क्या है? ये वो रेटिंग है जो कि रेटिंग एजेंसीज करती हैं, जैसे कि मूडी, फिच, S&P। ये ग्लोबल रेटिंग एजेंसीज हैं जो अलग अलग कंट्रीज की रेटिंग करती हैं। इस रेटिंग से हमें यह पता लगता है कि अगर वहां की गवर्नमेंट कोई फंड रेज कर रही है तो उसका रीपेमेंट होने की कितनी पॉसिबिलिटी है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मूडी ने इंडिया की जो अभी रेटिंग कर रखी है that is Baa3 और उसका आउटलुक है स्टेबल। आउटलुक स्टेबल होने का मतलब यह है कि रेटिंग जो है वो इन फ्यूचर नेगेटिव नहीं होगी। लेकिन इसी बेसिस पे फॉरेन के इन्वेस्टर ये डिसाइड करते हैं कि उन्हें इंडिया में इन्वेस्ट करना है या नहीं करना। ऐसे और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड फॉलो जरूर करना। Thank you so much.